हेलो जी नमस्ते, chhattisgarh rojgar news में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए नई job वैकेंसी लेकर के आ गए हैं। कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला सुकमा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत एक नई भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। सुकमा जिले के जिला अस्पताल में चिकित्सा सुविधा को सुदृढ़ करने के लिए यहाँ पर आपातकालीन स्थिति पर भर्ती प्रक्रिया निकाली गई है, जिसके लिए पात्र और इच्छुक उम्मीदवार 6 तारीख बारहवें महीने 2022 तक कार्यालयीन समय पर स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। बता दें microbiologist की यहाँ पर एक पदों पर भर्ती की जाएगी। तो आज के वीडियो में जानेंगे कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला सुकमा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत निकाली गई भर्ती प्रक्रिया के बारे में। बता दें नोटिफिकेशन 21 तारीख ग्यारहवें महीने 2022 को जारी किया गया है। जिला अस्पताल सुकमा में चिकित्सा सुविधा को सुदृढ़ करने के लिए आपातकाल स्थिति में D.M.F मद के अनुसार जो है यहाँ पर आपातकालीन स्थिति के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। बता दें जो भी भर्ती होगी न तो नियमित भर्ती है और न ही संविदा भर्ती है। जो भी भर्ती होगी आपातकाल की स्थिति की भर्ती यहाँ पर की जा रही है। भर्ती के लिए जो भी पात्र और उम्मीदवार जो भी है 6 तारीख बारह महीने 2022 तक जो है डाक के माध्यम से आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। डाक के माध्यम से जो भी आवेदन प्रस्तुत करेंगे कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला सुकमा छत्तीसगढ़ के पते पर जो है आप इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। बात करें पद के बारे में तो microbiologist की एक पदों पर यहाँ पर भर्ती की जाएगी, जिसके लिए पूरे छत्तीसगढ़ से आवेदन मांगे गए हैं। महिला और पुरुष दोनों तरह के अभ्यर्थी जो है इस एक पद की भर्ती के लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। बात करें microbiologist को मिलने वाले वेतन के बारे में तो अट्ठाईस हजार रुपये प्रति माह जो है यहाँ पर वेतन दिया जाएगा। बात करें इनकी योग्यता के बारे में तो अगर आप microbiologist की एक पदों पर भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपके पास एमएससी की डिग्री होनी चाहिए बायोलॉजी microbiology के अंतर्गत, तब आप इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। बता दें जिला सुकमा के अंतर्गत जो भी भर्ती निकाली गई है न तो संविदा भर्ती है और न ही नियमित भर्ती है, ये केवल आपातकाल स्थिति की जो है भर्ती की जा रही है। बात करें उम्मीदवार की आयु सीमा के बारे में तो 1 जनवरी 2022 की स्थिति में न्यूनतम उम्र 18 वर्ष की होनी चाहिए और अधिकतम 64 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। साथ ही साथ छत्तीसगढ़ शासन द्वारा आपको उम्र सीमा में यहाँ छूट देखने को मिलेगी। जो भी उम्मीदवार आवेदन करेंगे उनके जो भी दस्तावेज लगने वाले हैं उसकी सूची यहाँ पर बताई गई है, जिसे आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए पीडीएफ फाइल के माध्यम से अच्छे से देख सकते हैं। बता दें जो भी चयन होगी यहाँ पर मेरिट सूची के आधार पर की जाएगी, तो आपकी जितनी भी योग्यता होगी और आपके पास कार्य अनुभव रहेगा उसी के आधार पर यहाँ पर चयन किया जाएगा। आपकी शैक्षणिक योग्यता के आधार पर यहाँ पर 70 अंक आपको दिए जाएंगे। अगर आपके पास अनुभव है, अगर आपके पास दो वर्ष का अनुभव है तब आपको यहाँ पर दस अंक दिए जाएंगे और साक्षात्कार लिया जाएगा जिसमें आपको बीस अंक यहाँ पर दिए जाएंगे। आप इसके लिए बंद लिफाफे में स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। जो भी यहाँ पर भर्ती हो रही है, यहाँ पर साफ शब्दों में बताया गया है कि जो भी भर्ती है ना तो संविदा भर्ती है और ना ही नियमित भर्ती है। ये एक भर्ती जो है आपातकालीन स्थिति की भर्ती है। बात करें इनके वेतन के बारे में तो वेतन के बारे में ऊपर में विवरण दिया गया है। अब जानते हैं आवेदन के प्रारूप के बारे में कि आवेदन किस आवेदन को भर करके आपको जो है आवेदन प्रस्तुत करना है। यहाँ पर आवेदन पत्र के प्रारूप के बारे में जानकारी दी गई है। सबसे पहले आवेदित पद का यहाँ पर नाम लिखेंगे, जिस पद के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं उस पद का नाम। यहाँ पर जिस लोकेशन पर आप आवेदन करेंगे उसके बारे में जानकारी दी गई है। यहाँ अपना एक फोटो चिपकाएंगे, अपना नाम लिखेंगे हिंदी में और अंग्रेजी की कैपिटल अक्षरों में, अपने पिता या पति का नाम, माता जी का नाम, अपनी जन्मतिथि अंकों में और शब्दों में, आप महिला हैं या पुरुष हैं, आप किस जाति के अंतर्गत हैं वो लिखेंगे और यहाँ पर मांगी गई जानकारी को अच्छे से भरेंगे और इसे बंद लिफाफे में स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से जो है आप आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आज हमने आपको बताया जिला चिकित्सा अधिकारी एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला सुकमा के अंतर्गत निकाली गई भर्ती के प्रक्रिया के बारे में। बता दें, जिला अस्पताल सुकमा में जो है microbiologist की एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसमें अट्ठाईस हजार रुपये का प्रति माह वेतन दिया जाएगा। बात करें योग्यता की तो एमएससी इन microbiology मांगी गई है। अगर आपने एमएससी किया हुआ है microbiology सब्जेक्ट के साथ तब आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन आपको छः तारीख बारह महीने 2022 तक डाक के माध्यम से आवेदन प्रस्तुत करना है। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में नई रोजगार परक जानकारी के साथ। वीडियो से जुड़ी किसी तरह के आपके प्रश्न या फिर कुछ सुझाव है तो हमें कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।